नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का TechChip YouTube चैनल पर, जहां पर हम एक्सप्लोर करते हैं लेटेस्ट Cybersecurity टूल्स और टेक्निक्स को। कई बार क्या होता है, जो चीज़ किसी समस्या को सॉल्व करने के लिए बनाई जाती है पर कुछ कमियों के कारण उसकी वजह से बड़ी समस्या उत्पन्न हो सकती है। जैसे कि माइक्रोसॉफ्ट ने अभी कुछ महीने पहले एक क्रिटिकल TCP/IP RCE vulnerability को डिस्क्लोज किया था, जिसका CVE स्कोर है 9.8, जो कि सभी विंडोज़ सिस्टम को इम्पैक्ट करती है जो भी आईपी वर्जन 6 का यूज़ करते हैं। इस अटैक में attacker IP version 6 packets repeatedly भेजकर सिस्टम में रिमोट कोड को एग्जीक्यूट करा सकता है। CVE-2024-38063 ये एक ज़ीरो क्लिक vulnerability है, यानी कि इसमें टारगेट सिस्टम पर कोई भी क्लिक करने की ज़रूरत नहीं है, ना ही टारगेट यूज़र की कोई इंटरेक्शन की ज़रूरत है। ये डायरेक्ट ही एग्जीक्यूट हो सकती है, जो कि स्पेशली क्राफ्टेड पैकेट्स के थ्रू buffer over flow को कॉज करती है, जिससे कि आर्बिट्रेरी कोड को एग्जीक्यूट किया जा सकता है। जैसे कि मैं आपको डेमो दिखाता हूँ कि ये vulnerability यदि आपके सिस्टम में है और आपने इसको पैच नहीं किया है तो क्या हो सकता है, कैसे कोई अटैकर डायरेक्टली आपके सिस्टम को नुकसान पहुंचा सकता है, भले ही आपने कोई भी लिंक पर क्लिक ना किया हो या कोई भी मलिशियस सॉफ्टवेयर अपने सिस्टम में ना डाला हो, उसके बावजूद भी ये वर्क कर जाएगा। इसकी पीओसी गिटहब पर मौजूद है। जैसे कि मैं आपको दिखाता हूँ, ये देखिए दोस्तों, ये मेरा Windows 11 एक सिस्टम है। मैं आपको यहाँ पर दिखा देता हूँ कि इसके अंदर कौन सा वर्जन रन हो रहा है। तो यहाँ पर मैंने कमांड लगा के विंडोज़ के वर्जन को ओपन कर लिया है। आप यहाँ पर इसका बिल्ड नंबर देख सकते हैं कि यहाँ पर मैं कौन सा वर्जन का यूज़ कर रहा हूँ। अभी यहाँ पर मैं इसकी vulnerability को टेस्ट करूँगा। आप यहाँ पर इसकी इन्फॉर्मेशन देख सकते हैं कि इसका आईपी वर्जन 6 एड्रेस क्या है। ये इस मशीन का डायरेक्ट आईपी वर्जन 6 एड्रेस है और ये लिंक लोकल आईपी वर्जन 6 एड्रेस है। तो अभी हमें बस यही आईपीज़ चाहिए, इन्हीं आईपीज़ के थ्रू इसको टारगेट किया जा सकता है। जैसे कि मैं आपको दिखाता हूँ, अभी मैं अपनी काली मशीन पर आ गया हूँ और मैंने अपने टर्मिनल को ओपन कर लिया है। मेरे दोनों ही सिस्टम सेम नेटवर्क पर कनेक्टेड हैं, तो मैं इजीली टारगेट को फाइंड कर सकता हूँ, उसके आईपी वर्जन 6 और उसके मैक एड्रेस को चेक कर सकता हूँ। इसके लिए कई तरीके हैं, जैसे कि आप नेटवर्क स्कैनिंग का यूज़ कर सकते हैं, आर्प स्पूफिंग का यूज़ कर सकते हैं। जैसे कि यहाँ पर मैं बेटर कैप का यूज़ करके नेटवर्क को स्कैन करूँगा कि इससे कौन-कौन सी डिवाइस कनेक्टेड हैं। तो यहाँ पर मैंने बेटर कैप पर नेट रिकॉन को ऑन कर दिया है। अभी यहाँ पर जो भी डिवाइसेस मेरे नेटवर्क से कनेक्टेड होंगी उनकी लिस्ट यहाँ पर आ जाएगी। इनकी डिटेल चेक करने के लिए हम यहाँ पर कमांड लगाएंगे नेट डॉट शो और अभी आप देख सकते हैं यहाँ पर इसकी इन्फॉर्मेशन आ गई है। यहाँ पर मुझे टारगेट मशीन का आईपी वर्जन 6 मिल गया है, उसका मैक एड्रेस मिल गया है। तो मुझे बस यही चाहिए, इससे मेरा काम हो जाएगा। तो इसकी पीयूसी को मैंने गिटहब से अपने सिस्टम पर क्लोन कर लिया है। अभी मैं इसके फोल्डर में जाऊंगा, ये मेरे डेस्कटॉप पर मौजूद है, तो मैंने इसके लिए कमांड लगा दिया है। और अभी मैं इस फोल्डर के अंदर आ चुका हूँ। यहाँ पर एक स्क्रिप्ट है, हमें उसके अंदर टारगेट की इन्फॉर्मेशन सेट करनी होगी। तो मैंने इस फाइल को ओपन कर लिया है। मैंने यहाँ पर टारगेट की इन्फॉर्मेशन पहले से सेट की हुई है, जैसे कि यहाँ पर मैं कौन से इंटरफेस का यूज़ कर रहा हूँ। टारगेट मशीन का आईपी वर्जन 6 यहाँ पर मैंने सेट कर दिया है, उसका मैक एड्रेस भी यहाँ पर मैंने सेट कर दिया है। इसके बाद मैं इस फाइल को सेव करके बंद कर दूंगा और अभी मैं इसको एग्जीक्यूट कराऊंगा।
तो ये पाइथन की स्क्रिप्ट है, तो उसके लिए मैंने कमांड लगा दिया है sudo python 3 और हमारी पीओसी स्क्रिप्ट का नाम, और इसको मैंने एग्जीक्यूट करा दिया है। ये मिलिशियस क्राफ्टेड पैकेट्स को सेंड कर रही है जो भी हमने टारगेट सेट किया है उस मशीन पर। और यहाँ पर अभी टाइमर स्टार्ट है, जैसे यहाँ पर ये टाइम खत्म होगा तो यहाँ पर मेमोरी करप्शन ट्रिगर हो जाएगा। यहाँ पर buffer over flow की वजह से हमारा सिस्टम क्रैश हो जाएगा। जैसे कि मैं आपको दिखाता हूँ, अभी आप देख सकते हैं यहाँ पर दस सेकंड से भी कम समय बचा है। तो अभी मैं अपने टारगेट मशीन पर आ गया हूँ और अभी आप थोड़ी देर में देखेंगे ये यहाँ पर हैंग होकर क्रैश हो जाएगी। ये देखिए दोस्तों, यहाँ पर ये मशीन क्रैश हो गई है। मैंने यहाँ पर कोई भी लिंक पर क्लिक नहीं किया, ना ही मैंने यहाँ पर कोई भी कमांड एग्जीक्यूट कराई, उसके बावजूद भी मेरा सिस्टम यहाँ पर क्रैश हो गया है। तो इस तरह से यहाँ पर इसका फ़ायदा उठाकर कोई अटैकर आपके सिस्टम को नुकसान पहुँचा सकता है, वहाँ पर कोई भी रिमोट कोड को एग्जीक्यूट करा सकता है, जिससे कि आपका सिस्टम कंप्रोमाइज़ हो सकता है। तो इससे बचने के लिए आप रेगुलरली अपने सिस्टम को अपडेट करते रहिए। माइक्रोसॉफ्ट ने इसका पैच जारी कर दिया था और यदि आप पर्टिकुलरली इस अटैक से बचना चाहते हैं, कोई आपके सिस्टम को बार बार टारगेट कर रहा है, तो आप अपने सिस्टम के अंदर टेम्परेली आईपी वर्जन सिक्स को डिसेबल कर दीजिए। मैंने यहाँ पर नेटवर्क और इंटरनेट सेटिंग को ओपन किया। इसके बाद हमें जाना होगा एडवांस नेटवर्क सेटिंग्स पर। आपको यहाँ पर आपके अडेप्टर्स मिल जाएंगे जिससे भी आपका नेट चल रहा है। आप उस पर जाकर मोर अडेप्टर ऑप्शंस को एडिट कीजिए, इसको यस कीजिए। इसके बाद आपको यहाँ पर आईपी वर्जन सिक्स को डिसेबल करने के लिए चेक बॉक्स मिल जाएगा, आप इसको यहाँ से अनचेक कर दीजिए और इसको ओके कर दीजिए। इसके बाद यहाँ पर आईपी वर्जन सिक्स डिसेबल हो जाएगा। मैं आपको दिखा देता हूँ। मैंने यहाँ पर वापस से टर्मिनल को ओपन किया। इसके बाद यहाँ पर मैं आईपी को चेक करूंगा और अभी आप देख सकते हैं यहाँ से आईपी वर्जन सिक्स हट चुका है, यहाँ पर केवल आईपी वर्जन फोर ही आ रहा है। अब यदि ऐसे केस में कोई भी अटैकर इस अटैक को ट्राई करता है तो यहाँ पर ये वर्क नहीं करेगा, क्योंकि यहाँ से आईपी वर्जन सिक्स ही डिसेबल हो गया है, तो यहाँ पर ये वर्क नहीं कर पाएगा। जैसे कि मैंने इस पीओसी को वापस से रन कराया और आप ट्रिगर्ड होने के बाद देखेंगे यहाँ पर कुछ भी फर्क नहीं पड़ेगा, क्योंकि यहाँ पर आईपी वर्जन सिक्स डिसेबल हो चुका है। ये देखिए यहाँ पर मेमोरी करप्शन ट्रिगर्ड हो चुका है, उसके बावजूद भी मेरा सिस्टम वर्क कर रहा है। तो इस तरह से आप अपने सिस्टम को सेफ रख सकते हैं। तो बताइए दोस्तों, ये जानकारी आपको कैसी लगी? यदि आपको ये वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक और शेयर करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा, ताकि और लोग भी इससे सेफ रह पाएँ। और यदि आपका भी ethical hacking और Cybersecurity में इंटरेस्ट है तो आप मेरे साइबर ट्यूब डॉट नेट और TechChip dot net website को विजिट कर सकते हैं। मेरे इन दोनों ही website पर आपको काफ़ी सारी प्रैक्टिकल वीडियो मिलेंगी, यहाँ से आपको काफ़ी कुछ जानने को मिलेगा। और यदि आप इस चैनल पर पहली बार आए हैं, आपको जानकारी पसंद आई तो चैनल को सब्सक्राइब करके जरूर जाइएगा। सभी प्रकार के नोटिफिकेशन भी ऑन कर लीजिएगा, ताकि मैं इस चैनल पर कोई भी नई वीडियो पोस्ट करूं तो उसकी नोटिफिकेशन आपको तुरंत ही मिल जाए और वो वीडियो मिस ना हो पाए। तो अभी के लिए मैं आपसे इजाज़त चाहूँगा, जल्दी ही मुलाकात होगी ऐसी किसी नए वीडियो के अंदर। वीडियो को पूरा देखने के लिए और अपना कीमती समय देने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।